नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज बाल मनोविज्ञान से संबंधित कुछ सामग्री देखते हैं। ये बाल मनोविज्ञान का हमारा नोट्स है और ये बाल मनोविज्ञान में हम आज जो चैप्टर शुरू करने वाले हैं यह है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। इस शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है, इससे संबंधित हमेशा बाल मनोविज्ञान में एक दो तीन प्रश्न हमेशा आते रहते हैं। अगर ctet की परीक्षा हो या किसी भी राज्य स्तर की टेट की परीक्षा हो, यह प्रश्न हमेशा आता रहता है शिक्षा का अधिकार अधिनियम से संबंधित। तो हम इसी पर कुछ अध्ययन करते हैं। यहाँ जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम है, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, इसे हम राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, इसका जो संबंध है, इसका जो संबंध है शिक्षा से है। और आज हम शिक्षा, शिक्षा का विकास पढ़ेंगे, शिक्षा का विकास। तो शिक्षा के विकास को आप जानते ही हैं कि हमारे देश में अनादिकाल से ही शिक्षा का विकास होता रहा है। प्राचीन काल में गुरुकुल थे, नालंदा विश्वविद्यालय था, जहाँ पर शिक्षा का अभूतपूर्व विकास हुआ। तो इस तरह से प्राचीन काल से ही शिक्षा का विकास होता रहा है। फिर जब ब्रिटिश काल में भी शिक्षा का अच्छी, शिक्षा की अच्छी उन्नति हुई। और आज, आज का जो हमारा शिक्षा पद्धति है, आज का जो हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम है, यह ब्रिटिश काल की दिन, देन है, यह अंग्रेज़ों की देन है और वही हम चल रहा है, वही व्यवस्था चल रही है। और उसके बाद जब ब्रिटिश, ब्रिटिश सत्ता से हमारा देश आज़ाद हुआ, हमारे देश में संविधान बना, तो संवैधानिक शिक्षा का विकास हुआ। संविधान में यह निर्णय लिया गया कि किस तरह से हमारी शिक्षा विधि बनाई जाए, हमारी शिक्षा जो शिक्षा का विकास है वह किस तरह किया जाए। तो देखते हैं, ये जो संविधान, संविधान में अनुच्छेद 45 में, अनुच्छेद 45 में प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था राज्य करेगा। अनुच्छेद 45 में, अनुच्छेद 45 में यह व्यवस्था की, किया गया। जब हमारा संविधान बन रहा था उस समय अनुच्छेद 45 को इंक्लूड किया गया और उसमें यह व्यवस्था किया गया कि प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था राज्य करेगा, करेगा। मतलब राज्य का उत्तरदायित्व होगा कि वह अपने राज्य में जो भी बच्चे हैं छोटे-छोटे, उनको प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक स्तर तक की शिक्षा वह निःशुल्क उपलब्ध कराएगा। तो अनुच्छेद 45 यह कहता है। और यह अनुच्छेद 45 है किसमें? अनुच्छेद 45 जो है संविधान के भाग 4 में है, संविधान के भाग 4 में है। संविधान का भाग 4 नीति, नीति निदेशक तत्व है, उसमें यह है अनुच्छेद 45, यानी 36 से इक्यावन तक, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक राज्य का नीति निदेशक तत्व होता है और उसमें राज्य के कुछ उत्तरदायित्व निर्धारित रहते हैं सामान्य जनता के प्रति। तो उसी में एक, एक उत्तरदायित्व अनुच्छेद 45 में है कि प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था राज्य करेगा। हमारा देश में जब संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, तब शिक्षा राज्य सूची का विषय था। जब 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ, उसमें शिक्षा जो था राज्य सूची का विषय था, मतलब शिक्षा पर निर्णय लेने का अधिकार राज्य को मिलता था, राज्य का था। और हमारे देश में उस समय भी राज्य बनते चले गए थे। प्रारंभ में चौदह राज्य थे और छः केंद्र शासित प्रदेश थे। उसके बाद तमाम राज्य धीरे धीरे बनते गए संविधान संशोधन के द्वारा। तो जितने भी राज्य थे सबके, सबकी शिक्षा पद्धति अलग अलग थी, सबकी शिक्षा शिक्षा से संबंधित नियम अलग अलग थे। उस तरह से समस्याएँ उत्पन्न होने लगी। और अतः अतः इन सभी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए, इन सभी समस्याओं के समाधान हेतु उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में राधाकृष्णन आयोग राधाकृष्णन आयोग आया। तो समस्या के समाधान हेतु उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग बनाया गया। उन्नीस सौ अड़तालीस में डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग बनाया गया और राधा राधाकृष्णन आयोग को विश्वविद्यालय आयोग भी कहा जाता है। उन्नीस सौ अड़तालीस में राधाकृष्णन जो हमारे जो प्रथम उपराष्ट्रपति थे या और उसके बाद राजेंद्र प्रसाद के बाद राष्ट्रपति बने, वह एक विद्वान व्यक्ति थे और एक महान दार्शनिक भी थे। उनकी अध्यक्षता में डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग बना और उन्होंने उन्नीस सौ अड़तालीस में यह आयोग बना। फिर उन्नीस सौ बावन तिरपन में एक अन्य आयोग बना, मुदालियर आयोग। मुदालियर आयोग का एक अन्य नाम है माध्यमिक शिक्षा आयोग। तो यह दोनों आयोग बने और ये इन दोनों आयोग ने यह निर्धारित किया कि कि उस समय जो राज्यों की राज्य सूची का विषय जो था, हमारा राज्य सूची का जो विषय था शिक्षा, उन इन दोनों आयोगों ने माना कि शिक्षा को राज्य सूची का नहीं, शिक्षा को समवर्ती सूची का विषय बनाया था, बनाया जाए। अतः इन दोनों आयोगों ने सुझाव दिया कि शिक्षा की दिशा दशा सुधारने हेतु शिक्षा को समवर्ती शिक्षा सूची का विषय बनाया जाए। उपरोक्त सुझाव हेतु संविधान में बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, बयालीसवां संशोधन किया गया किया गया उन्नीस सौ छिहत्तर में और राज्य सूची सूची से हटाकर समवर्ती सूची में जोड़ दिया गया। उस समय राज्य सूची से कुल पाँच विषय हटकर समवर्ती सूची में सम्मिलित किए गए थे। एक था जनसंख्या, एक है परिवार नियोजन, एक है शिक्षा, चौथा है माप तौल और पांचवा है वन संपदा। इन पाँचों को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में ले लिया गया और इन यह पाँचों पहले राज्य सूची के विषय थे। मतलब इन पाँचों पर अब निर्णय लेने का अधिकार राज्य और केंद्र दोनों को दे दिया गया। और यह जो सुझाव था पूरा, ये जो पूरा सुझाव था कि शिक्षा को समवर्ती सूची में ला दिया जाए, यह सुझाव था राधाकृष्णन आयोग का और मुदालियर आयोग का। तो प्रश्न उठ सकता है कि किस आयोग की सिफारिश के आधार पर शिक्षा को राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया? तो आप अगर राधाकृष्णन आयोग रहेगा या मुदालियर आयोग रहेगा तो आप अच्छी तरह से टिक कर दीजिएगा। और ये मुदालियर आयोग जो बना था उन्नीस सौ बावन तिरपन में बना था और राधाकृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस में।
यह सब जब सारा काम हो गया, तब भी केंद्र सरकार के प्रति, केंद्र सरकार के पास सामने समस्याएँ थी। उसमें एक समस्या थी कि केंद्र सरकार के सामने यह समस्या उत्पन्न हो गई थी कि सौ प्रतिशत नामांकन कैसे करें। पहली समस्या थी सौ प्रतिशत नामांकन कैसे करें। दूसरी समस्या थी सौ प्रतिशत ठहराव कैसे करें और तीसरी समस्या थी शिक्षा के स्तर को कैसे सुधारें। दरअसल बात यह सौ प्रतिशत नामांकन का मतलब यह है कि बच्चे एडमिशन तो लेते हैं किसी भी विद्यालय में, नहीं, बच्चों का एडमिशन कैसे बढ़ाया जाए, मतलब बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा विद्यालय में अपना दाखिला कैसे कराएँ, यह प्रश्न था पहला, सौ प्रतिशत नामांकन कैसे करें। फिर सौ प्रतिशत ठहराव कैसे करें, मतलब बच्चे एडमिशन ले लें लेकिन एडमिशन लेने के बाद एक दिन दो दिन के बाद विद्यालय छोड़ देते हैं बच्चे, पढ़ने में मन नहीं लगता है। तो बच्चों बच्चों का ठहराव कैसे करें, मैंने बच्चे बच्चों को विद्यालय आने में दिक्कत ना हो, वह विद्यालय में रुक कर पढ़ें। कई बार ऐसा होता है कि छोटे छोटे बच्चे हैं, विद्यालय नहीं जाना चाहते हैं, जब विद्यालय जाना रहता है सुबह तो वह किसी न किसी प्रकार का नाटक करने लगते हैं, तो मतलब यह विद्यालय से जाने से बचना चाहते हैं। तो यही मतलब होता है यहाँ कि सौ प्रतिशत ठहराव कैसे करें, मतलब विद्यालय में बच्चों की रुचि कैसे बढ़ाई जाए और सौ प्रतिशत नामांकन कैसे करें, शिक्षा के स्तर को कैसे सुधारा, जो शिक्षा की जो दुर्व्यवस्था फैल गई है उसके स्तर को कैसे सुधारा, तो ये भी समस्या थी। अतः ये जो तीनों समस्याएँ थीं कि सौ प्रतिशत नामांकन कैसे बढ़ाया जाए और शिक्षा विद्यालय में ठहराव कैसे हो बच्चों का और शिक्षा की व्यवस्था को कैसे सुधारा सुधारा जाए, इसके लिए भी एक आयोग गठित किया गया और वह आयोग था कोठारी आयोग। कोठारी आयोग दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में यह आयोग बना था, जो यूजीसी के चेयरमैन भी थे। उन्नीस में यह इस कोठारी आयोग की स्थापना की गई। कोठारी आयोग ने बड़ी मशक्कत के बाद दो साल का दो साल में अपना रिपोर्ट दिया उन्नीस में। और ये जो कोठारी का आयोग था, इन्होंने यह यह रिपोर्ट दिया, इन्होंने यह सुझाव दिया उस समय जो सरकार की समस्याएँ थी उसके लिए उन्होंने यह सुझाव दिया कि जो शिक्षा व्यवस्था है उसको निःशुल्क और अनिवार्य बना दिया जाए। पूरी शिक्षा व्यवस्था में मतलब छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं और उनको निःशुल्क शिक्षा दिया जाए और अनिवार्य रूप से शिक्षा दिया जाए, ताकि बच्चों जाकि बच्चों के जो माता पिता हैं अगर उनको फीस नहीं देनी पड़ेगी तो बच्चों को पढ़ाएँगे ज़रूर और बच्चों का भी पढ़ने में मन मन लगेगा। तो इन्होंने सुझाव दिया था कोठारी आयोग ने कि शिक्षा को निःशुल्क व अनिवार्य बना दिया जाए। निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा की सर्वप्रथम बात गोपाल कृष्ण गोखले ने कही थी। गोपाल कृष्ण गोखले जो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, वह इंग्लैंड की संसद में सर्वप्रथम उन्होंने मांग रखी थी कि हमारे देश में जो शिक्षा व्यवस्था है उसको निःशुल्क बना दिया जाए, और यह सबसे सर्वप्रथम मांग गोपाल कृष्ण गोखले ने जी गोखले ने कही थी इंग्लैंड की संसद में।
फिर भारत में दे, देखिए पहली जो उनका सुझाव था कोठारी आयोग का कि निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा बना दी, निःशुल्क व अनिवार्य बना दिया जाए शिक्षा को। और दूसरा जो सुझाव था कि भारत में राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हो, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हो, यह दोनों सुझाव कोठारी आयोग के थे। तो कोठारी आयोग के पहले सुझाव को मान लिया गया, दूसरे सुझाव को राष्ट्रीय शिक्षा नीति नीति के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी। उन्नीस सौ अड़तीस उन्नीस सौ अड़सठ में श्रीमती इंदिरा जी ने भारत में पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की। मतलब इसी आयोग, कोठारी आयोग की सिफारिश के आधार पर ही उन्नीस सौ अड़सठ में इंदिरा जी ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की। अगर प्रश्न उठ सकता है कि किस आयोग की सिफारिश के आधार पर भारत में पहली बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू किया गया, तो कोठारी आयोग की सिफारिश के आधार पर किया गया। और कोठारी आयोग ने ही ने ही यह सिफारिश की थी कि शिक्षा को निःशुल्क बना दिया जाए और अनिवार्य बना दिया जाए। और शिक्षा को सर्वप्रथम अनिवार्य व निःशुल्क बनाने की वकालत गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी इंग्लैंड की संसद में।